luna ने सिर्फ एक ही वीक के अंदर सबकी लेके रख डाली, तो क्या इसका प्राइस वापस हंड्रेड डॉलर जाएगा? Let's find out. Hello what's up my peeps, कैसे हो आप लोग? आह I know देर हो गई, थोड़ी सी देर हो गई, थोड़ी नहीं बहुत देर हो गई I know, लेकिन देर आए दुरुस्त आए। और क्यों देर हुई इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा किसी और वीडियो में। आज का वीडियो सिर्फ luna पे रखते हैं। तो क्या हुआ luna के साथ? बेसिकली ये एक पिक्चर थी, यहाँ पे दो कॉइन्स हैं, एक्चुअली तीन कॉइन्स हैं, एक साइड हीरो है और एक हीरो है और एक हीरोइन है। हीरो है हमारा यूएसटी। यूएसटी बेसिकली एक स्टेबल कॉइन है, एल्गोरिथमिक स्टेबल कॉइन है। अब ये क्या होता है बताता हूँ, लेकिन उससे पहले हीरोइन के बारे में जान लेते हैं। luna जो हमारे सुपरस्टार है, जिसने हमको कड़ाकेदार रिटर्न्स दिए थे पिछले साल, और वही है इस पिक्चर की हीरोइन। इन दोनों हीरो और हीरोइन के बीच में कुछ खिचड़ी पकी और उसकी वजह से दोनों ही डूब गए। अब ऐसा क्यों हुआ ये फाइंड आउट करते हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि इसका प्राइस इतना गिर गया है, इससे क्या सीखना चाहिए और क्या ये एक बाइंग अपॉर्चुनिटी है, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो कुछ भूल रहा हूँ? Algorithmic stable coin. Algorithmic stable coin क्या होता है? जो एक एल्गोरिथम पे स्टेबल रहता है। स्टेबल रहना मतलब देखो, यूएसटी की जो वैल्यू है ये पेग्ड थी डॉलर से। पेग्ड होना मतलब बेसिकली किसी भी चीज को एक जगह फिक्स कर देना। अब वैल्यू डीपेग हो गई मतलब क्या कि उसकी वैल्यू उस जगह फिक्स नहीं रही, कहीं चली गई, या तो ऊपर चली गई या नीचे चली गई। इस केस में इसकी वैल्यू डॉलर से डीपेग हो गई है, मतलब इसकी वैल्यू नीचे आ गई। अब ये एल्गोरिथम से स्टेबल होता है, करेक्ट? तो एल्गोरिथम वर्क कैसे करता है, इसके सिर्फ दो ही पॉइंट्स है जो आपको ध्यान रखने हैं। पहला पॉइंट है, अगर आप one dollar worth of Luna को बर्न करते हो तो आपको वन यूएसटी मिल जाएगा। और सिमिलरली सेकंड पॉइंट ये है कि अगर आप वन यूएसटी को बर्न करते हो तो आपके लिए फ्रेशली मिंटेड luna मिल जाएगा। कितनी वैल्यू का? वन डॉलर वैल्यू का, ठीक है। चेन में, ऑन चेन होता है ये सारी चीज़ें, ठीक है। अब ये सिर्फ दो ही पॉइंट थे इस पूरे सिस्टम में, पूरे एल्गोरिथम में। इसी की वजह से यूएसटी की वैल्यू डॉलर के साथ स्टेबल रहती थी। अब गड़बड़ क्या हुई? गड़बड़ भी इसी दो पॉइंट्स में है। कैसे बताता हूँ, लेकिन इससे पहले आपको एक चीज़ ये ध्यान रखनी है कि आज का वीडियो बहुत ही ध्यान से सुनना है। एक एक चीज़ इंपॉर्टेंट है। अगर आपने अभी तक बहुत ज़्यादा फोकस से नहीं सुना तो आप वीडियो को रिवाइंड करके वापस सुनो, क्योंकि ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है आगे का वीडियो समझने के लिए। अब होता क्या था कि अगर कभी यूएसटी की वैल्यू वन डॉलर से ज़्यादा हो गई तो लोग क्या करते थे, one dollar worth of Luna खरीदते थे और उसके बदले वन यूएसटी उनको मिल जाता था, करेक्ट। और वन यूएसटी को वो बेच देते थे, थोड़ा सा प्रॉफिट होता था, जो भी मार्जिन रहता होगा प्रॉफिट मार्जिन, उतना प्रॉफिट वो बुक कर देते थे। तो एज ए रिजल्ट यूएसटी की सप्लाई बढ़ जाती थी, सेलिंग प्रेशर आता था और यूएसटी का प्राइस वापस वन डॉलर आ जाता था। और अगर यूएसटी का प्राइस वन डॉलर से नीचे होता था तो लोग क्या करते थे, यूएसटी खरीदते थे वन डॉलर का, पर यूएसटी का प्राइस तो कम है तो उनको एक थोड़ा सा बेनिफिट भी मिल जाएगा, उसको प्रॉफिट मिल जाएगा और उसी के बदले वो luna खरीद लेते थे, ठीक है। तो इसी की वजह से यूएसटी की डिमांड बढ़ जाती थी और प्राइस वापस कहाँ जाता था, वन डॉलर। तो ये जो प्रोसेस था, ये जो मैकेनिज्म था, ये हेल्प करता था यूएसटी की वैल्यू डॉलर से पेग होने में, और यही प्रॉब्लम का कारण था। मैं आपको इतना डिटेल में इसलिए समझा रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे एल्गोरिथमिक स्टेबल कॉइन्स इसी प्रकार से वर्क करते हैं और ये एक बहुत बड़ा चिंता का विषय है। और इसीलिए अगर आप किसी और स्टेबल कॉइन या उसके किसी प्रोटोकॉल या कॉइन में इन्वेस्टेड हो तो आपके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है। अब मुद्दे की बात यह है कि ये पूरा एल्गोरिथम डिपेंड करता है कि luna की कुछ वैल्यू है, तो luna की वैल्यू आती कहाँ से, कौन डिसाइड करता है कि luna की इतनी वैल्यू है? यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि सिस्टम इस फंडामेंटल एजम्पशन पे बिल्ड किया हुआ है कि luna की डिमांड रहेगी या luna की डिमांड है और उसको सेल करके यूएसटी का पेग मेंटेन किया जा सकता है। और अगर luna की वैल्यू नहीं होती तो फिर ये पूरा सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा ऐसे। और यही दिक्कत हुई। जो लोग luna या terra के पीछे थे उन लोगों ने यूएसटी को स्टेक करने के लिए बहुत एब्सर्ड अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट देते थे। मतलब अगर आपने आपने खुद ने स्टेक किया होगा तो ट्वेंटी परसेंट ऐसा इंटरेस्ट रेट रहता था। मतलब ये एफडी, इन्फ्लेशन, स्टॉक मार्केट सब कुछ को बीट कर सकता है अगर लॉन्ग टाइम तक ट्वेंटी परसेंट इंटरेस्ट रेट रहता तो। लेकिन क्या ये रहने वाला था? नहीं रहने वाला था। क्यों? क्योंकि ये लोग वीसी का मनी, वीसी मतलब वेंचर कैपिटलिस्ट या फिर बड़े इन्वेस्टर्स, उनका पैसा लगा के इतना हाई इंटरेस्ट रेट्स दे रहे थे। और ये सारा स्टेकिंग कहाँ हो रहा था? एंकर पे, जो मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में, साइड हीरो हमारी स्टोरी का। तो इसके बारे में इतना नहीं घुसते वरना वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। लेकिन यही है तीसरा कॉइन और इसीलिए इसका प्राइस भी सब्सटेंशियली नीचे गया। इतने हाई इंटरेस्ट रेट अगर आप किसी को दोगे तो वो डेफिनेटली लोगों को ल्यूक्रेटिव लगेगा और लोग उसमें इन्वेस्ट करना चाहेंगे। तो लोग बेसिकली क्या करते कि luna खरीदते, उसको कन्वर्ट करते सेम अमाउंट ऑफ यूएसटी में, फिर यूएसटी को लॉक कर देते ट्वेंटी परसेंट इंटरेस्ट रेट पे। अब यूएसटी तो स्टेबल है इसलिए उनको ये फायदा होता कि ट्वेंटी परसेंट तो उनको मिल ही रहा है। और फिर जब उनको मिल जाता तो वो यूएसटी को कन्वर्ट कर देते luna में, सेम अमाउंट ऑफ डॉलर से उनको luna कन्वर्ट हो जाता। ये एक बहुत बड़ा मास्टर प्लान था और इनका गोल बेसिकली यही था कि ऐसे करते करते luna को इतना बड़ा बना दे, इस स्टेबल कॉइन को इतना बड़ा बना दे और इसका मार्केट कैप इतना बड़ा बना दे कि हर कोई इसी स्टेबल कॉइन को यूज कर रहा हो और धीरे धीरे इंटरेस्ट रेट्स डाउन करते जाएं। जैसे जैसे लोग इसमें ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाने लगे वैसे वैसे इंटरेस्ट रेट कम कर दे, इंटरेस्ट लोग ज़्यादा ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाने लगे वैसे वैसे एपीवाई या इंटरेस्ट रेट कम करते जाएं। ये इनका प्लान था, लेकिन प्लान सक्सेसफुल नहीं हुआ जैसा आप सब जानते हैं। तो बेसिकली हुआ क्या, जब यूएसटी का प्राइस एक डॉलर से नीचे गया तो लोग उसको आर्बिट्राज करने लगे। जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि जब यूएसटी का प्राइस वन डॉलर से नीचे होता था तो लोग यूएसटी को बाय करते थे और फिर उसको कन्वर्ट कर देते थे luna में, और फिर luna का क्या करते थे, कुछ नहीं करते थे। लेकिन अगर luna को लोग बेचने लग जाए, जो कि इस केस में हुआ, तो बेसिकली लोगों ने क्या किया कि यूएसटी का प्राइस वन डॉलर से नीचे हो गया तो यूएसटी बाय किया, फिर उसको कन्वर्ट किया luna में, ठीक है, जैसा मैंने आपको पहले बताया, उसको कन्वर्ट किया उन्होंने luna में और luna को प्रॉफिट में सेल कर देते थे। ये एक आर्बिट्राज होता था, इसी से इनको प्रॉफिट हो जाता था क्योंकि one dollar worth of Luna तो उनको मिल जाता था एक यूएसटी से, और जो डिफरेंस होता था डॉलर और यूएसटी का, ये उनका प्रॉफिट होता था। अब मैं आपको जो बता रहा हूँ ना, ये बहुत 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 ध्यान से सुनना, क्योंकि इसी से शुरुआत होती है एक डेथ स्पाइरल की, और इसी की वजह से luna का प्राइस क्रैश कर गया। तो बेसिकली लोगों ने क्या किया, जब यूएसटी का प्राइस 90 सेंट्स था, मतलब 0.9 डॉलर था, तो लोगों ने यूएसटी को बाय किया। सपोज करो मैं एक इन्वेस्टर हूँ, यूएसटी का प्राइस अभी करंटली 0.9 डॉलर है, मतलब उसकी पैकिंग थोड़ी सी नीचे आ गया है, वो डॉलर से 90 सेंट्स है, बेसिकली 0.9 डॉलर है। अब मैं इसको बाय करता हूँ 90 सेंट्स में, ठीक है, एक यूएसटी मैं बाय करता हूँ 90 सेंट्स में मुझे मिल जाएगा। उसको मैं कन्वर्ट करता हूँ luna में, तो अगर मेरे पास वन यूएसटी है तो मुझे one dollar worth of Luna मिलेगा हमारे पहले एग्जाम्पल से। अब उस luna को मैं बेच दूंगा तो मुझे अपना प्राइस मिल जाएगा one dollar worth of Luna, मैंने वन डॉलर में ही बेच दिया तो मुझे टेन सेंट्स प्रॉफिट हो गया, करेक्ट। यहाँ पे प्रॉब्लम ये हुई कि जब लोग ये कर रहे थे तो आइडिया यही था कि luna को एक डॉलर में खरीदा, एक डॉलर वर्थ ऑफ luna सीधा बेच दो। <laughs> लेकिन प्रॉब्लम ये हुई कि जब वो बेचने जा रहे थे उसी टाइम पे luna का प्राइस और गिरता रहा। मतलब सपोज मैंने 90 सेंट्स का यूएसटी लिया था और उसको मैंने one dollar worth of Luna में कन्वर्ट कर दिया, लेकिन बाय द टाइम मैं सेल ऑर्डर लगाता हूँ वो प्राइस घट के 80 सेंट्स हो गया, तो अब तो मुझे लॉस होने लग गया, करेक्ट। और यही हुआ लोगों के साथ कि लोग अपना मनी लूज करते गए, luna का प्राइस नीचे आता गया, जिसकी वजह से luna की डिमांड भी कम होती गई, और डिमांड ही तो वो चीज़ थी जो यूएसटी के प्राइस को डॉलर के साथ पैक किए हुए थे, और जब वो डिमांड ही चली गई तो यूएसटी का प्राइस भी क्रैश कर गया। ये था सिंपल फंडा। I know थोड़ा सा ट्रिकी है, अगर आपको समझ नहीं आया तो ये फिर से देखना क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए अगर आप किसी और कॉइन में भी इन्वेस्टेड हो तो। अब मुद्दे की बात पे आते हैं। ये सारी खिचड़ी तो पक गई, लेकिन मुद्दे का क्वेश्चन, सबसे बड़ा क्वेश्चन आज का ये है कि क्या luna का प्राइस हंड्रेड डॉलर्स जा सकता है? तो मुझे लगता है नहीं, नहीं जा सकता। सिंपल आंसर है नहीं। क्यों नहीं जा सकता? इसके बहुत सारे रीजंस हैं, बहुत सारे मेजर्स भी लिए हैं उन्होंने, इसके बावजूद मुझे लगता है कि इसका प्राइस हंड्रेड डॉलर्स वापस नहीं जा सकता। पहला रीज़न, बहुत इंपॉर्टेंट पहला रीज़न तो यही है, अगर उसको इस प्राइस से इस प्राइस पे जाना है तो उसको इतना रिटर्न्स देना पड़ेगा जो टेक्निकली मेरे हिसाब से इम्पॉसिबल है या क्लोज टू इम्पॉसिबल है। That's what I think. And measures लिए जा रहे हैं, डेफिनेटली बहुत सारे मेजर्स लिए जा रहे हैं। डो कॉन जो इसके फाउंडर हैं, इन्होंने बहुत सारे मेजर्स अनाउंस किए हैं एंड थोड़ा लोन भी लिया है। जितना मैं इस इंडस्ट्री को जानता हूँ, जितना टाइम मैंने स्पेंड किया है, मेरे एक्सपीरियंस से मैं कह सकता हूँ, मुझे याद नहीं है ऐसा कोई कॉइन जो इतना गिर गया हो और एनी रीज़न, कोई भी रीज़न हो, किसी भी रीज़न की वजह से गिर गया हो और ये वापस आ पाया हो अपने अच्छे प्राइस पे, अपने एक्चुअल प्राइस पे। एग्जाम्पल के लिए दो प्राइम एग्जाम्पल देना चाहता हूँ। पहला है बिट कनेक्ट, वो एक स्कैम था और उसका प्राइस आप देख सकते हो 2017 वाली जो बुल साइकिल थी उसमें से है ये कॉइन बिट कनेक्ट। और एक और कॉइन जो स्कैम नहीं है लेकिन उसका प्राइस 2017 के हाइस तक नहीं पहुंच पाया, वो है एक्सआरपी रिपल, जिन्होंने 2017 में टॉप पे बाय किया है, उनको अभी भी वो प्राइस नहीं मिला है जिस पे उन्होंने बाय किया था। मैं अपने एक्सपीरियंस से ये कह सकता हूँ कि जो उसका नेक्स्ट हाई है, आई डोंट थिंक वापस कभी लाइफ में लगाएगा। मैं आपको डिमोटिवेट नहीं कर रहा हूँ अगर आप इन्वेस्टेड हो तो, लेकिन that's what it is, that's what I think.
हो सकता है चला जाए, <laughs> अगर मुझे गलत प्रूव कर दे लूना की टीम तो बहुत बड़ी बात है, लेकिन इट्स क्लोज टू इम्पॉसिबल। तो आपको क्या करना चाहिए एज एन इन्वेस्टर, अगर आप ऑलरेडी इन्वेस्टेड हो तो जो भी हो गया वो हो गया। आगे से आपको कभी भी किसी भी कॉइन में इन्वेस्ट करने से पहले डबल रिसर्च करनी चाहिए कि वो वर्क कैसे करता है। अगर कोई कॉइन यहाँ से हज़ार गुना भी हो रहा है तो वो उसका रीज़न क्या है। अगर कोई पाँच महीने में हज़ार गुना हो रहा है कोई कॉइन तो कोई तो रीज़न होगा, वो रीज़न फाइंड आउट करने का ट्राई करो। अगर आपको वो रीज़न नहीं मिलता है तो फिर उस कॉइन से दूर रहो। और अगर आपको इन मेजर्स के बारे में जानना है जो ये लोग ले रहे हैं, जो डो क्वॉन और उनकी टीम लेना चाहती है, वीसीज लेना चाहते हैं, तो आप मुझे कमेंट में मेंशन करके बता देना, तो मैं उसके ऊपर भी एक वीडियो बना डालूंगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक अगले वीडियो में। तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।